आज मैं आपके साथ share करने वाली हूँ सुपर Healthy Breakfast की रेसिपी। जी हाँ, आज हम बनाएंगे avocado toast, जो फॉरेन कंट्री में एज ए Breakfast सर्व किया जाता है। तो इस वीडियो में हम देखेंगे किस तरह से avocado toast बनाया जाता है। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को subscribe कर लो। तो चलो इस इंटरेस्टिंग से रेसिपी को हम स्टार्ट करते हैं।
Hello friends, welcome to my YouTube channel Pooja Kitchen's Magic. मैं हूं पूजा, नमस्ते।
तो सबसे पहले हम ब्रेड को toast कर लेंगे। आप चाहे ब्रेड को toast करने के लिए टोस्टर का यूज़ कर सकते हो। यहाँ पर मैंने एक ग्रिलर पैन को गैस पे रख दिया है, उसमें थोड़ा सा बटर ऐड किया है और ब्रेड को दोनों साइड से हम ग्रिल कर लेंगे। यहाँ पे हम avocado लेंगे। यहाँ पे मैंने चार avocado लिया है आपको दिखाने के लिए कि कच्चा avocado कैसा रहता है और पका हुआ avocado कैसा रहता है। ये जो मेरे हाथ में है ना पका हुआ avocado है, ये देखोगे इसका कलर जो है ना बिल्कुल डार्क हो चुका है और ये जो कच्चा वाला है ना ये बिल्कुल ग्रीन कलर का है। तो इसको आप दो से तीन दिन रखोगे ना बाहर तो ये बिल्कुल पक जाएगा। तो यहाँ पे हम पके वाले avocado का यूज़ करेंगे। तो एक avocado को हम कट कर लेंगे पहले। इसको कुछ इस तरह से आपको कट करना है, इसमें नाइफ लगाना और बीच में ना एक बड़ा सा सीड होता है, उसके चारों तरफ से हमें घुमा लेना है और ऐसे ट्विस्ट करके इसको निकाल दो इस तरह से। अब हम इसका सीड जो है ना ऐसे निकाल देंगे। ये देखो बहुत ही इजी तरीके से इसका सीड निकल जाता है। अब हम स्पून से इसे स्कूप कर लेंगे। avocado जो है ना मोस्टली मैक्सिको में पाया जाता है। इसका जो शेप होता है ना पेयर्स जैसा होता है, इसलिए हम इसे एलिगेटर पेयर्स भी के नाम से भी जानते हैं। इसे बटर फ्रूट के भी नाम से जाना जाता है क्योंकि इसके अंदर का जो पल्प होता है ना बिल्कुल बटरी होता है, इसलिए हम इसे बटर फ्रूट भी कहते हैं। दूसरे वाले पार्ट को भी हम निकाल लेंगे। चलो इसके हेल्थ बेनिफिट्स हम जान लेते हैं। इसमें काफ़ी मात्रा में fibre, vitamin A, C, omega three और के होता है, जो हमारे हेल्थ के लिए काफ़ी अच्छा होता है। ये डाइजेस्टिव सिस्टम को हमारे अच्छा रखता है। फॉक की मदद से हम इसे मैश कर लेंगे बिल्कुल अच्छी तरह से। avocado का सेक भी मैंने वीडियो पे share किया हुआ है, वो भी आप जरूर चेकआउट कीजिए। और इसमें एंटीऑक्सीडेंट होता है, ये हमारे स्किन के लिए काफ़ी अच्छा होता है। ये देखो avocado हमारा अच्छी तरह से मैश हो चुका है। अब हम इसमें वन टीस्पून लेमन का जूस ऐड करेंगे, यानी नींबू का रस। वन बाई थ्री टी स्पून इसमें ब्लैक पेपर ऐड करेंगे, यानी काली मिर्च का पाउडर, और दो बड़े चम्मच इसमें अनियन कटा हुआ यानी प्याज, दो बड़े चम्मच इसमें हम टमाटो कटा हुआ ऐड करेंगे यानी टमाटर, और टेस्ट के अकॉर्डिंग सॉल्ट, और सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लो। थोड़ा सा इसमें चिली फ्लेक्स ऐड करेंगे। ये देखो अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है। अब हम toast किया हुआ ब्रेड लेंगे और इसके ऊपर हम अच्छी तरह से फैला देंगे avocado कुछ इस तरह से। आप चाहे तो ब्रेड पे टमाटो केचप लगा के फिर उसके बाद avocado का जो मिक्सर है ना वो लगा सकते हो, आपके ऊपर है।
ये देखो, अच्छी तरह से हमने ब्रेड पे एवोकाडो को अच्छी तरह से फैला लिया है। इसी तरह से हम दूसरे ब्रेड पे भी इसे फैला लेंगे। इस पर हम थोड़ा सा बारीक वाली सेव ऐड करेंगे, जो बहुत ही अच्छा फ्लेवर ऐड करता है इसमें। इसे हम बीच से कट कर लेंगे।
मैं जनरली इसे हफ्ते में दो से तीन बार ज़रूर बनाती हूँ और मेरे बच्चे भी काफ़ी इसे पसंद करते हैं। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना और मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी।
अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो don't forget to like, share and subscribe. तो चलो मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye, eat healthy, stay healthy, thank you for watching.